राम राम दोस्तों, क्या आपने कभी सोच्चा है? हुक्के का आविश्कार किस ने किया था? भारत में तमा को कौन ले के आया था? या दुनिया का सबसे बड़ा हुक्का का है? हुक्का पहले अरब देशों में मसूर था, जो बिना वाटर टेंग के एक पाइप के जैसा होता था? उस समय भारत के पर मुगल शासक अकबर का राज था? उसके दरबार में एक वेक्ती आया अक्सद बेक जो बिज्जापूर का राजदूद था? उसने अकबर को हुक्का सेवन के लिए प्रोचाइद किया, बाद में हुक्के की लोग प्रियता को देखते हुए हकीम अब्दूल फते ने वाटर टेंग जोड़ा, जिससे हुक्के के दूह का दूस पर बहु कम हो सके, इस पर का रोका अपने मूल अस्तितव में आया, अब बात करते हैं तमाखू की, तमाखू का परचलन स्तार भी सदी में बताते हैं, लेकि कुर्टगाली व्यापारी वास्कोडी गामा चोदा सो ठाण में में बारत खोच चुका था, बारती मसालों की मांग यूरोपे देशों में बहुत थी, उसने बदले में हमें प्रिंटिंग प्रेस लगाना, नाओ बनाना तमाखू की हैती सिखाई, इसलिए भारत में तमाखू लाने वाला वास्कोडी गामा था, अब बात करते हैं दुनिया के सबसे बड़े हुक्के की, गूगल बाब से हमने पुछा तो उन्होंने बताया सुल्तान हुक्का जो साथ फिट उच्चा है, जिसकी चार पाइप हैं, वो पाइप चार से छे फिट लंबी है, या एक रेंटल हुक्का है, इससे भी बड़ा हुक्का जो की 20 फुट उच्चा है, फेंटेशिया हुक्का लोंच कैलिफोनिया में है, अफसोस जो की एक डमी हुक्का है, अब हुक्के का जी कराए और हर्याना का जी करना हो, ये कैसे हो सकता है, हर्याना में हुक्क को 500 का प्याला का जाता है और इसे बाई चारे का परतिक मना जाता है हर्याना के कुरुक्षेतर जिले में धरवर मुजियम में है दुनिया का सबसे बड़ा हुक्का यह वही कुरुक्षेतर है चामावारत हुई थी इस हुक्के में 32 लिटर पानी आता है इसकी 3 फिट की चिलम में एक बार में 1-5 किलो तमाख हुआता है यही है दुनिया का सबसे बड़ा देशी तमाख हुका हुका जिसे चोधरी शरण सिंग हमारे भूद्पुरोग परदान मंतरी विजेरेली 1989 में दिली में पी चुके हैं यह उक्का बड़ी बड़ी खाप पंचातों का गवार चुका है वो चाए हर्याना में हो यूपी में हो राजस्थान में हो यह दिली में हो यही थी आज की काहनी जैन मिलते हैं अगली वीडियो में